सबसे पहले जो शॉटकट की आपकी अल्ट प्लस टैब अल्ट प्लस टैब स्विच बिट्वीन ओपन एप्लिकेशन तो इसका साथ में जो है अगर आपके पास कंप्यूटर लैप्टोप है तो उसको कीबोड के साथ कुनेक्ट कर लो साथ साथ में जो है प्रैक्टिकल करके बेर लो अल्ट टैब के साथ क्या होता है कि जो मैंने यह जैसे यह जूम अप्लिकेशन खोली और एक मैंने पीडेफ भोलर क्या तो मैं लेव मैं दाऊंगा अल्ट टैब तो मैं यह दो जो यह दो मैं अल्ट और टैब द्वा रहा करूं तो्मेरे जो टैबगे तो यह जो है आपकी अल्ट प्लस टैब का यूज होता है यह एक्जाम में बहुत बार पूछा आता है तो इसको इसको ध्यान भी रखना और इसके बाद जो आता है अब शिफ्ट का यूज किया रहा है अल्ट और टैब के साथ क्या करेगा स्विच बैकवर्ड बिट्वीन अपन अप्लिकेशन अब देखो ध्यान से देखो अल्ट जब टैब दबा रहे हैं तो यह फॉरवर्ड की तरफ जा रहा है और जब मैं यहां पर क्या करूंगा जब म आपलिकेशन यूज करते हैं उनके बीच में जब हम स्विच्च करते हैं तो हम इन दोनों का यूज survivor बान नह सब्सक्राilly यहां और चलते हैं में को ये जैसे कि मैंने स्पस्छिज क्या करना है हमने हमने करना है है अल्ट प्लस double click तौ अल्ट दबाया डवल क्लिक किया तो यह देखो इसकी प्रोपर्टी स्कॉलकर मुझे टैब दे दिया तो अल्ट प्लस यह क्या करता है आपका अल्ट प्लस डवल क्लिक से क्या होगा डिस्पलेज्पलेड़ अफ्ट और ऑबजेक्ट यू डवल तो उसकी property दिखा देगा आपको जिस भी object पे आप डबल-click करोगे तो maily ली किसके लिए उजय होगा property दिखाने के रिए object की उप्जेक्ट की उसके लिए निपर प्रॉपर्टई यह उसके लिए फ्राइल प्लस डबागिश कर सकते हैं फिर ना बढ़ते हैं आप काता है कंट्रोल प्लस टैब कंट्रोल प्लस टैब का क्या इस्तिमाल है स्विच बिट्वीन प्रोग्राम ग्रूप्स और डॉकुमेंट विंडोस इन एप्लिकेशन डैट स्पॉर्ट इस फीचर यह इतना इंपोर्टन नहीं है क्योंकि यह कोई कोई अप् सब्सक्राइब कंट्रोल शिफ्ट टैब सेम अजब बट बैकवर्ड इसका भी हमने यूज नहीं लेना है क्योंकि इंपोर्टन नहीं है क्योंकि कई अप्लिकेशन में यह कामी नहीं करेगा अल्ट प्लस प्रिंट स्किन यह इंपोर्टन है देखो क्रीट स्क्रीन शॉट करेंग लिए और उन basil कर लेता हुएए धिंख मेंने मैं माइशन कर लिया में मतलब इसका स्क्रीन शोट ना कर लिया मैंने कंट्रोल प्लस अल्ट प्लस प्रिंट स्क्रिंट स्क्रीन डवाएए अब मुझे पता कैसे चले चले काया इसने इसे इसका ही स्क्रिंशोट लिया इतने ही एरिया का स्क्रिंशाट लिए है तो मैं क्या करूगा ने जाओन आप कंट्रोल भी करता हूं देखो इसने सिर्फ जो मैंने यह मीरा टैब था यह जो पीडिएफ का सिर्फ इसने इसको ही जो है परिंट करके दिया है मुझे बाहर वाला पॉर्शन ही नहीं करके दिया इसने बट जब मैं कंट्रोल प्लस प्रेंट स्क्रीन करूंगा आप देखना म कंट्रोल प्लस प्रिंट स्क्रीन अब इसको मैं पेंट पर जाके जब पेस्ट करूंगा तो यह देखो इसने पूरा का पूरा डोकुमेंट दे यह भी दिया और साइड वाला जो मेरा बैग्राउंड में था वो भी दिया तो यहां पर देखिए इन दोनों में डिफ्रेंस क् करता हैं ठीक है सिर्फ जो आपने करेंटली विंडो पे काम कर रहे हैं उसका ही स्कृल कहर प्रिंट करेंपट करेंगें जो थो स्क्रीन जो भी आपके में यह संद्य को सकता है लेकिन करता नहीं है एक्च्छल में और प्रिंगब दा समनेंजर यह आपके सामने टास्क मेनेजर प्लस जो ऑप्शन है बाकी वो करके देगा देखां कंट्रोल अल्ट डिलीट मैं अगर दबाता हूं यह देखो लॉक स्विच यूजर साइण आउट चेंज पासवर्ड यह खोल के देगा तो में ली इसका यूज़ जो है हम टास्क मेनेजर के जो टास्क मेनेजर भी नहीं बोलेंगे क्योंकि अगर आप इसको अपने कंप्यूटर या लैप्टोप पे करोगे ना तो टास्क मेनेजर भी नहीं लेकिन option में आपको देगा यह रिबूड का option देगा टास्क मेनेजर का option देगा कुछ और दो तिन option देगा लेकिन आपने पर्टिकुलर टास्क मेनेजर को खोलना है अगर ठीक है इमेडेटली तब आप कंट्रोल शिफ्ट और एसकेप का दबाएंगे ठीक है तो यह इंपो option है वही गलत पूछ लिया जाता है यहां फिर आपको option ही गलत दे दिये जाते हैं तो कंट्रोल शिफ्ट और एसकेप का क्या मतलब होता है हमें टास्क बार कोल के देगा यह और अगर कंट्रोल अल्ट डिलीट बोला गया है तो आप इन मेंसे option को टिक करके आ सकते हो जो भी होगा उसके कोड़िग उनका दोनवा यूज हमने देख लिया देन कंट्रोल प्लस एसके ब्रिंग्स अप दा विंडोस स्टार्ट मेन्यू इन विंडोस एक्स इडिस वूड ब्रिंग अप दास्क नहीं देखो क्या अगरता है एक कंट्रोल प्लस एसकेप अगर मैं होता है तो क्या करके देगा यह मुझे स्टार्ट मेन्यू कोल के देगा विंडोस का देन अल्ट के साथ एसकेप अगर आप यूज करोगे तो क्या होगा स्विच बिट्वीन ओपन एप्लिकेशन और टास्क बार अब नीचे देखो यह आपका टास्क बार जहां पर मैंने खोल रखा है और दूसरा जो है आपका PDF राइट अगर मैं दबाऊंगा अल्ट प्लस एसकेप ध्यान से देखना इसको अल्ट प्लस एसकेप दबाता हूं में यह देखो नीचे मैंने जो भी टैब खोल रखे हैं उनमें जो है मैं डिरेक्ली जा सकता हूं तो अल्ट प्लस जब हम नीचे टास्क बार देखते हैं ना टास्क बार में ली उनके बीच में शिफ्ट कर सकता हूं मैं टास्क बार में तो अल्ट प्लस एसकेप का वहां पर यूज होता है तो कंट्रोल प्लस एसकेप और अल्ट प्लस एसकेप में काफी डिफ्रेंस है पिर आता है आपका पर क्लिक किया मैं दबाता हूं एफ टू तो यह क्या मैं डिरेक्टली यहां पे अब मैं इसका कुछ भी नेम दे सकता हूं एक्सबाइब एफ टू का जो है हम क्यों इस्तेमाल करते हैं आपको पता चल गया है रेट रिनेम करने के लिए फाइल को एफ-3 बैसिकली सर्च के ल आप यहां पर देखो इसकी बाद करी जा रही है एफ-4 एफ-4 दवाता हूं देखो ऊपर वाला जो है आपका टैब यानि की अभी यह मेरे को बता रहा है कि मैं डी के अंदर हूं लेकिन डी के अंदर मैंने कुछ और खौल नहीं रखा ठीक है तो यहां पर डिरेक्टली मै का ऊपर वाला एब खोल के देता है मेंडी तो क्या करता है ओपन सब्सक्राइब सेलेक्शन तो यहां से आप डारें ड्राइब जो है अपनी सेलेक्ट कर सकते हैं तो यह इस्तेमाल होता है एफ-5 की बात करें तो रिफ्रेश के लिए यूज होता है याद रखेगा यह देखो कंट्रोल प्लस एफ-5 कंट्रोल के साथ अगर मैं दबाऊंगा तो रिफ्रेश दापेज बिगिनिंग ऑफ दपेज तो चाहें मैं दबाऊं काम इसने रिफ्रेश का ही करना है ठीक है तो यह याद रखना एफ-10 क्या करता है मेन्यू बार को एक्टिवेट करके देत है कैसे मैंस तरह को तो यहाँ पर देखो यह तो यह ब search नवार यहाँ यह वाला तो मैंस इस तरह से जाएंगे जिसमें तीन जो है आपके टाब हरे हैं जैसे अल्ट शिफ्ट टैब यूज उरा है डबल क्लिक हो रहा है ठेक है तो यह जो है इस तरह से आपको पूचा है अब बात करते हैं शिफट ठीश किया करता है सिमूलेट्स राइट क्लिक ओन दौसलेक्टेड आइटम यह बहुत ही जुरूरी है दिखिए शिफट्ड एफ 10 का इस्तेमाल कैसे होता है देखो यहां पे है कि मैंने स्पेक्ट्रम पे क्लिक किया थी का शीफटब प्लस एफटेन और रैट्डिक जब लाइट क्लिक करते हूं नो मानलो यह मैंने सेलेक्ट किया इस पर माउस से मैं राइट क्लिक करूंगा तो मुझे यह खुल के देता है ना उसी परकार अगर आपने कीबूर्ड के साथ इसे करना है तो आप शिफ्ट प्लस एफ 10 तो आपको राइट क्लिक मिल जाएगा तो राइट क्लिक के रिए कौन सा टैब यूज होता है शिफ्ट प्लस एफ 10 देन आता है आपका एफ प्लस एफ आपको प्लस एफटार अगर मैं प्लस एफ फटार से प्लॉस होता है आपका डॉकुमेंट देन आता है आपका कंट्रोल प्लस एफ फॉर लोज इस विंडो इन प्रोग्राम इसको करके देखते हैं कंट्रोल प्लस एफ फॉर क्या रहा है यह पूछ रहा है मेरे को लीव कर दूंकि नहीं ठीक है तो काम दोनों का एक ही वैसे लेकिन अल्ट प्लस एफ फॉर दबाऊंगा तो यह भी मुझे ऐसे पूछ रहा है लेकिन काम इन दोनों का एक ही है कंट्रोल प्लस एफ फॉर लॉस इस विंडो इन प्रोग्राम के अंदर विंडो शायद इसको इस तरह से बंद होगा रहा है कंट्रोल प्लस एफ पॉर तो दोनों का काम सेम ही प्रिशन जाते हैं कंट्रोल प्लस एफ फॉर तो यहां पर आप कंट्रोल प्लस एफ फॉर दबाओगे तो कुछ इस तरह से देखने को भी लगा पहले जैसा जैसे आप फॉर दबा रहे थे ना नॉर्मली तो सेमी काम कर रहा लेकिन अलग लग डोकुमेंट में अलग लग इसको मैं अगर स्पेक्ट्रम को खोलता हूं तो सेमी चीज है यहां पर क्लॉस करके देगा दोनों तो इतना से आपने याद रखना है ठीक है एफ सिक्स पर चलते हैं मूव कर्सर टूदा डिफ्रेंट विंडो एक्स्पोरर पेंड तो एप सिक्स से क्या होगा कर्सर को डि यह देखो मानलो यह मैंने टैब खोला है अगर एक बार क्लिक करूंगा तो यह नीचे वाला ओप्शन जो भी लिंक आएगा ना उस पर जा रहा है एक और बार दबावाँगा तो यह निउट पर आ रहा है फिर नीचे आएगा यहां पर फेवरेट मैंने यहां पर इस पर है मतलब इसका काम वही है यह टैब वाला काम है एफ 60 एफ 6 का लेकिन यह आपको एक्जाम में पूछा नहीं जाएगा और विंडो कंट्रोल मेनिउ इसको मैं काफी दुनों बार यूज कर रहा है तो इसलिए मुझे भूल चुक्त अगे अल्ट प्लस स्पेस वार और प्लस स्पेस वार कि ड्रोब डाउन दा विंडो कंट्रोल मेनिउ यहां पर देखो मेरे को एक लेफ्ट साइड पर इसने वि री स्टोर कर सकता हूं किनिवार्स खोल सकता हूं ठLes करेगा मेंनु टैब खोल के देगा मेरको डोपथाउं है मैं अब मैं किसी और एपली केशन परिश करते हूं मैं लो वर्ड को लेते हैं एक लिए पलस comments वहीं काम कर रहे है देखो कर दो- So प्लस पेसबार तो री स्टोर मिनिमाइज और क्लोज यह तीन काम जो है यह करके दे रहा है जो यहां से आप कर सकते होई इस वाली साइट से तो इसका यूज यहां पर यह होता है देन आपका आता है कंट्रोल यह यह तो काफी पेचीता है तो कंट्रोल दो प्लस की ऑन दो कीपैड अटोमेटिकली अजस्ट विट्थ ओफ वाल्ट विंडूज अफ्टॉर यह इंपोर्टन नहीं है अल्ट प्लस एंटर यह पूछा आता है अल्ट प्लस एंटर ओपन प्रॉपर्टी विंडोज ऑफ सेलेक्टेड आइकन ओफ प्रोग्र प्लस एंटर और दूसरा कोन सा था तो अज़िए अल्ट डवल क्लिक यह अल्ट यह फिर अल्ट के साथ आप एंटर दबाओगे तो क्या होगा सेमी रिजल्ट देगा आपकी सेलेक्टेड आइटम जो भी होगी जुसके आप क्लिक करोगे उसकी प्रॉपर्टी स्कॉल के देगा है राइट देन आता है आल्ट प्लस स्पेस बार ओपन दा कंट्रोल मेन्यू फोर दा करन्ट विंडो ओपन तो इसका जो अग दीट डीट डीट प्रोग्राम फाइल विडाओट विडाओट त्रोंग्थ रिजहीं नहीं आभी और पर्मेंट्ली दीच वहाँ घूछाएगी तो इस्थे मोड़ और बाइपास सिस्टम फाइल से उसे कंप्यूटर इंग तो यह जब कंप्यूटर आपका बूट हो रहा सेफ मोड जब आप ओन करते हो ठीक है तब आप होल्ड करके रखते हो अपने शिफ्ट बटन को रहें तो इसका यूज इतना नहीं है एंटर की बात करें तो आपको पता एक्टिवेट दाहले कि प्रोग्राम और ड्रोप डाउन डिस्पले हो एक्षिन्स अन ड्रोप डाउन मेंदिव में अल्ट प्लस डाउन डेखने को मिलेगा यह को कि तो अगर मैं अल्ट के साथ जो आपके forward और backward की use करूं न तो यह जो है मुझे अलग-अलग tab खुलके दे रहा है ठीक है इस PC document के अंदर गया इस PC फिर डॉकुमेंट इस PC फिर जो आपका यह जो है इसको practice कर लेना एक दो बार इतना इंपोर्टन नहीं है यह examination में नहीं पूछा गया आज तक देन आपका आता है इस इस नौट that much important to copy a file press and hold the control key while you drag the file to the another folder ठीक है जब आपने देखो एक चीज़ बताता हूं यहां पर आपने file को copy करना होता है control सी दबाते हो ना अगर मान लो मुझे यह file और यह my credentials वाली file जो है यह दोनों ही select करनी है तो मैं control को hold करके रखूँगा इस पर पहले क्लिक करूँगा फिर दूसरा इस पर क्लिक करूँगा तो यह दोनों item मेरे select हो चुके हैं अब मैं control सी करूँगा तो मेरा यह दोनों document copy हो जाएंगे ठीक है इसके साथ साथ अगर मुझे यह भी चाहिए यह English इबुक कंप्यूटर तो इस पर मैं क्लिक करूँगा control को hold करके देन यह मेरे तीनों select हो जाएंगे अगर नॉर्मली आप select करोगे तो नहीं होगा single single होगा ठीक है लेकिन आप control के साथ करोगे तो multiple select कर सकते हो according to you तो तो ठीक है ना बापे सलते हैं अपनी slide पे right to create a shortcut press and hold down control प्लस shift while you drag a file to the desktop तो shortcut create करना हो किसी file का तो क्या करेंगे press and hold down control control प्लस shift क्ट्रोड प्लस shift को दवाएंगे वाल यू ड्राग फाइल यहां पर देखिए यह तो कुछ अलागी कर रहा है काम कि इसको एक बार या प्रैक्टिस कर लेना खुद अभी मेरे पास डॉकुमेंट काफी सारे हैं तो गड़बड हो रहा है यहां पर अब बाकि नॉर्मल एक न्या डॉकुमेंट जब आप खूलते हो रही तो नया डॉकुमेंट आपका खुल जाता है यह आपको पता होगा कंट्रोलों से आप क्या करते हो ओपन करना हो कोई भी एक्जिस्टिंग डॉकुमेंट जैसे मैंने कोई पीपिटी फाइल आल्रेडी बना रखी है और मैं नॉर्मली पीपिटी को औन करता हूं कि जैसे मैं पीपिटी लिखता हूं कि बलैंक स्लाइड है ओपन करना हो तो मैं फाइल पर जाके यहां पर यहां से भी ओपन कर सकता हो कोई भी डॉकुमेंट मैंने बनाया होगा जो ठीक है लेकिन अगर मुझे शॉटकट की के इस्तेमाल से करना है तो मैं क्या करूंगा कंट्रोल ओ यह मुझे टैब के देगा यह देखो मुझे टैब और यहां पर वर्ड डॉकुमेंट में काम करेंगे अब मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं ठीक है तो क्या था कंट्रोल प्लस और इसको सेलेक्ट किया कंट्रोल प्लस और दबाऊंगा क्या किया मैं इसको राइट साइड में शिफ्ट कर दिया कंट्रोल और से तो यह आपका बेसिकली वर्ड वाले डॉकुमेंट पर काम करेंगा आ एक पाइल यह आपको पता है कंट्रोल टी से क्या होगा क्रेटिंग लिए फैंगिंग इंडेंट तो यह बेसिकली क्या करेगा कंट्रोल टी इसको सेलेक्ट करते हैं को दो है तो यहां पर क्यों नहीं दे रहा है है ओके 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 तो यहां पर ध्यान दो उपर यह वाला यह वाला इंडेंटेशन यह न इसको अगर मैं कंट्रोल टी दवारा हो न तो यह देखो आगया आगए यह चला जा रहा है तो इस तरह से आपने इंडेंटेशन चेंज करना है फाइल का तो तब आप कंट्रोल प्लस टी से कर सकते हो रइट दैन आपका आता है अपी सब्सक्रण खुब को कि फाइल आपने यह उपन कर रखिये उसको क्लोज करना आ से कि मैंने फाइल कर रखिए अगर मैं यह बंद हो जाएगा रइट कंट्रोल एक से कट करना था यूज करते हैं अगर हम बात करें कंट्रोल वाइसे रीडू हो जाता है कोई भी काम किया है तो उसको रीडू करने के लिए जो है क्या गरूंगा और कंट्रोल वाई कंट्रोल से अंडू होता है समझें रीड्म we वाप्स पूर को चेंज करना हो तो कंट्रोल शिफ्ट करते हैं चुन्ट्रोल प्रफ शिफ्ट फ यह वाला लेस देन वाला एरो इससे क्या होगा इंक्रीज सेलेक्टेड पॉंट वन पॉइंट अप टू पॉइंट इसको करके देखते हैं कंट्रॉल शिफ्ट और ग्रेटर देन वाला साइन वर्ड में चलते हैं यहां पर कुछ लिख देते हैं तो हमने किसको यूज करना है कंट्रॉल शिफ्ट और लेस्ट इन वाला कॉन्ट्रॉल इसको बहुत कर लेते हैं कंट्रोल शिफ्ट और यहां पर लेस्टेन वाला साइन यह देखो तो यह क्या करके दे रहा है मिरको यह font size increase करके दे रहा है ठीक है लेकिन कितना करके दे रहा है यह देखते हैं कि यह देखो 90 100 10 10 से अगर मैं backward वाला दबाऊंगा न तो यह कम करके दे रहा है यह shortcut keys होते हैं control shift अगर मैं पीछे वाला जो लेफ्ट साइड वाला है उसको करूंगा तो यह कम कर देगा ठीक है टॉंटी टूसे इसने और टॉंटी कर दिया एटिन कर दिया दो दो से दो पॉइंट से कम हो रहा है और अगर इंक्रीज वाला करूंगा दूसरी साइड वाला राइट साइड वाला तो इनक्रीज करते देना तो इन दोनों के काम क्या है फॉंट को साइज को इंक्रीज़ करना तो यह shift के साथ control का यूज होता है इसमें क्या पारक है और यह बैक्वर्ड यह भी सेम काम कर रहा है लेकिन यह इंक्रीज कितना कर रहा है यह सिर्फ वन पॉइंट इंक्रीज कर रहा है यहां पर देखना ध्यान से प्राइब कर रहा है यह क्या है एक पॉइंट से इंक्रीज कर रहा है तो इसमें क्या होगा डिक्रीज करेगा ओविएसली वन इसको एक पॉइंट से यह हमने जैसे देखा एक पॉइंटिंक्रीज कर रहा है यह डिक्रीज करेगा नौन पृंटिंक करेंटर होते हैं उनको करना या उनको हाइड करना उसमें यहां पर यह यहां ठोल और left arrow moves one word to the left control और left arrow को use करेंगे तो moves one word to the left इसको करके देखते हैं मान लो यह है control और left arrow basically देखिए मान लो मैं यहां पर हूँ मेरा यहां पर जो आपका ठाकुर है इसके ठीक एंड में ठीक है अगर मैं इसको वन वर्ड पीछे लाना चाहता हूँ यानि कि यहां पर ठीक है तो मैं directly क्या करूंगा control के साथ बैक्वर्ड एरो वाला जो आपके गीवर्ड पर बना होता है उसको दबाऊंगा एक वर्ड पीछे आ जाएगा यह वहां पर ब्लिंक करने लेगा अगर मैं आधर्ष्प के तब ही आपको याद होगा रट्टा मारने से जो है कितना याद कर लोगे ठीक है एक दो बार एक दो बार प्रैक्टिस करोगे आपको याद हो जाएंगे मतलब किसका यूज कहां पर क्या होता है ठीक है शॉटकट की इसके एक दो क्वेशन हमेशा पूछे आते हैं अपको इसलिए करवा रहा हूं आप लोगो कंट्रोल प्लस अप एरो मूव बिगनिंग ओफ दा लाइन और पैराग्राफ क्या करेगा जो भी आपका पैराग्राफ होगा उसकी बिगनिंग वाली जो ला तो क्या करेगा आए कंट्रोल प्लस अप एरो कंट्रोल प्लस अप एरो ठीक है यह देखो ध्यान से देखो इसको यहां पर बिलिंक कर रहा है मेरा ठीक है तरसर प्लस अप एरो कंट्रोल प्लस अप एरो दवाऊंगा ठीक इस पैराग्राफ के स्टार्टिंग पर चला जाएगा अगर मैं एक और पैराग्राफ यहां पर मानलो एड़ कर देता हूं यहां पे और पेराग्राफ एड़ कर दिया अगर मैं यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे चला जाएगा देखना यहां पे यहां पे चला गया तो एक पैराग्राफ पीछे बिगनिंग ऑफ दा लाइन जो पैराग्राफ की उती है वहां पे लिके जाने के लिए नहीं कंट्रोल आप एरो कंट्रोल ड्राउं डाउन एरो को सिफ जो जो आपका उल्टा हो जाएगा इसका ठीक है तो यह राइट साइड वाला इसका जो भी वर्ड होगा उसको ड्रीट कर देगा कैसे इसको करके देखते हैं तो मांझा जो यहां पर मेरा करसर है मैंने ठाकर को डिलीट करना है क्या करूंगा किंट्रोल डिलीट अगर लेफट साइड होगा है तो कंट्रोल प्लस बैक्सपेस ठीक है लेट साइड वाला मानलो यहां पे मुझे आदर्श को पूरा कंप्लेटली जो है डिलीट करना एक कंट्रोल प्लस लेख पीड पूरा मिट गया ठीक है तो इस तरह से जो है करते हैं देना तक कंट्रोल प्लस एंड मूफ तकर से टुदा एंड ऑफ डॉकुमेंट के एंड पे करसर लेके जाना है ना तो कंट्रोल प्लस एंड और आगर आपने बिग्णिंग पे लेके जाना है एक यह सब चीजे समझ आ गई हैं बाकिके रिमेनिंग जो है नेक्स एक अगर मुझे सब्सक्राइब कर सकता हूं और इसको और इसको इस पर रहा कर दिया तो यह सेलेक्ट कर दिया लेकिन अगर मुझे शौर्टकट की के साथ करना है तो कंट्रोल यह दबाऊंगा सिंपली तो यह सारा सारा सेलेक्ट हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से जो है आप कंट्रोल एक को यूज करिए माइक्रोसफ्ट वर्ड में कुछ पिया पैराग्राफ लिखिए उसमें इसकी प्रैक्टिस करिए इसका भी मैं आपको क्या करूंगा इसका पीडिये दे दूंगा आप लोगों को यहां पिर जो है इनकी पिक जो है मैं आपको देदूंगा ठीक है कंट्रोल बी बोल्ड करने क से कोपी होता है टेक्स्ट करके इसमें क्या कर सकते हैं गवाल इटालिक और रेगुलर में ठीक है और साइज कर सकते हो राइट एंड फॉंड के जो जिसके स्टाइल होता वो भी आप यहां से चेंज कर सकते हो इस टाइप का चाहिए आपको तो यह आपका इस तरह से काम करता है देन आपका आता है इसको मैंने सेलेक्ट किया मुझे चाहिए यह यहां पर सेंटर में तो मैं क्या करूंगा इसका क्या होता है सेंटर में लाने के लिए से क्या होगा फाइंड बॉक्स ओपन होगा देखते हैं कंट्रोल एफ से देखो इस साइड में नेविगेशन फाइंड बॉक्स इसमें थोड़ा सा आपको अलग देखने को मिलेगा जब आप वुंडोस सुरी आपका जो माइक्रसोफ 2007 है ठीक है उसमें अगर आप देखेंगे ना उसमें कुछ और चीज़े देखने को मिलें कंट्रोल एफ से आपको डायलोग बॉक्स लेकिन इसमें क्या है नैविगेशन ओन हो रहा है रहें कंट्रोल जी से गोट आएगा कंट्रोल से रिपलेसोब्स ऊपन हो जाएगा कंट्रोल एक से निय beslaoquस ते यहां कोई भी वड़ को आप यहां पे चेंज कर सकते हो मालो यह से वाला बेला यह वाला मैं रिप्लेश तो देखो नाम मेरा क्या है चेंज हो गया यहां पर इस तरह से फाइंड रिप्लेश का यूज हम किस कैसे कर सकते हैं कंट्रोल एच वर्ड के अंदर कंट्रोल आई इटैली कर सकते हैं टेक्स को कंट्रोल जे के साथ अलाइन दस्लेक्ट टेक्स टूदा तो यह स्टिफाइँ होता है जो वाई डिफॉल्ट आपका लेक्ट साइड होता है इसको हम एक कुछ नहीं ओगा देखना तो यह जॉसटीफाइड ही क्रेंच होता ना इनलाइने डिफर्ट के संब लिक इसे आप लिक को इनसर्ट कर सकते उपने स्क्रीन कंट्रोल से जो है क्या स्क्रीन के लेफ्ट में तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा कंट्रोल एम से क्या होता है यह देखो इंडेंटेशन एक टैब जो है इंडेंटेशन साइड में जा रहा है तो इस तरह से आप इंडेंटेशन दे सकते हों राइट बाकी दोस्तों जो है रिमेनिंग हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में इसको इसके साथ साथ कुछ और टॉपिक जो है नेक्स्ट टॉपिक जो मैं आपको कवर करवाऊंगा